हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Manan cookings में। दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं झटपट बनने वाली इडली और इसके लिए मैंने लिया है एक कटोरी सूजी और यहाँ पर आधी कटोरी फ्रेश दही। और यदि आपके पास फ्रेश दही नहीं है तो इसकी मात्रा आप थोड़ी कम कर सकते हैं और बिल्कुल एकदम ताज़ी दही है तो आप एक कटोरी ले सकते हैं पूरी। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ajwain को क्रश करके डाल दिया है और थोड़ा सा sonf ka powder और यहाँ पर मैं ले रही हूँ थोड़ी सी Kali mirch ka powder. आप चाहें तो इसकी जगह हरी मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो यहाँ पर हरी मिर्च का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। तो थोड़ा सा मैंने इसमें नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार और एक चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ देसी खांड, थोड़ी सी मिठास आ जाती है इससे। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने ले लिए हैं कुछ सब्जी, जिसमें मैंने लिया है शिमला मिर्च और गाजर, इसे चॉप कर दिया है। और अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर मैंने सब चीज़ों को मिला लिया है और उसके बाद मुझे थोड़ा सा बैटर जो है ना वो थिक लग रहा है, तो यहाँ पर मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक लम्प फ्री बैटर तैयार कर लूँगी। और अगर आपकी जो दही है वो बिल्कुल फ्रेश है तो आप यहाँ पर पानी की जगह दही भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमारा जो बैटर है वो तैयार हो गया। अब हम इसको क्या करेंगे, 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे ताकि हमारी जो सूजी है वो फूल कर तैयार हो जाए। और यहाँ पर देखिए 10 मिनट हो चुके हैं और हमारी सूजी जो है वो फूल कर तैयार हो गई है। और हम अब क्या करेंगे, इसको फुलाने के लिए हम एक पाउच इसमें eno का डाल देंगे। eno डालेंगे तो बहुत अच्छे से आपका जो, अ, इडली है वो फूल कर तैयार होगी। और यहाँ पर इसके ऊपर 2-3 चम्मच हम पानी डाल देंगे जिससे कि ये अच्छे से घुल जाए, इसमें मिल जाए और इसमें बबल्स आ जाएंगे। तो आपको इसे मिलाना है कट फोल्ड मेथड से, एक बार घुमाना है और बीच में काट देना है। आपको ऐसा नहीं करना है कि बीच में से बहुत जल्दी जल्दी आप गोला करके इसे, अ, घुमाएं और इसको मिलाएं। आप इस तरह से कट फोल्ड मेथड से मिलाएंगे और आप देखेंगे कि जो आपका जो बैटर है वो फूलने लगा है। और यहाँ पर देखिए मैंने इडली जो स्टैंड है इसे अच्छे से ग्रीस कर लिया है। और अगर आपके पास इडली स्टैंड नहीं है तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप किसी भी बर्तन में, जैसे हम केक बनाते हैं तो उसे ग्रीस करके कर सकते हैं और बाद में इसके पीसेस कट करके खा सकते हैं। और नहीं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि कटोरियों को ग्रीस करके, छोटी-छोटी कटोरियों को, और एक बर्तन में पानी उबलने के लिए रख दीजिए और उसके ऊपर स्टैंड रख दीजिए और प्लेट रख के उसके बाद अपने जो कटोरियाँ हैं उस पर रख दीजिए, तो वो भी उस तरह से भी आप इडली बनाकर खा सकते हैं। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है कि आपके पास जो भी अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उसका ऑप्टिमम यूज़ करना सीखें और खुश रहना सीखें, यही जीवन का मूल मंत्र है। तो ये तो था आज का प्रवचन और इसी प्रवचन के साथ हमने अपने बैटर को सभी कैविटीज़ में डाल लिया है और मैं थोड़ा सा टैप कर लूँगी। और दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर पानी उबलने के लिए रख दिया था और अच्छा उबाल आ गया है, भाप बन रही है। तो इसमें अब हम अपने स्टैंड को लगा देंगे और करीब करीब इसमें 20 से 25 मिनट के लिए ढककर इसे स्टीम होने के लिए रख देंगे।
तो यहाँ पर देखिए 20 से 25 मिनट हो गए हैं। अब हम इसे खोलकर चेक कर लेते हैं। जब हम इसमें चाकू डालकर चेक करेंगे और हमारा चाकू बिल्कुल साफ़ निकल के आएगा तो इसका मतलब ये है कि हमारी इडली बनकर तैयार हो गई है। तो अब हम इसको गैस का फ्लेम जो है वो ऑफ़ कर देंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे इसे। आप बिल्कुल ताज़े ताज़े में गरम गरम में इसे निकालने की कोशिश मत कीजिएगा, नहीं तो ये टूट जाएंगी, बिखर जाएंगी। और यहाँ पर हमारा जो इडली है वो लगभग ठंडी हो चुकी है, तो मैं इसे निकाल लूँगी। और यहाँ पर देखिए हमारी जो इडली है उसमें काफ़ी अच्छा स्पंज सा आया है, आप देख सकते हैं। तो सारी इडली को मैं इस तरह से निकाल कर रख लूँगी। ये देखिए बहुत ही सुंदर दिखाई दे रही हैं और इसमें वेजीज भी डाली हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक भी हैं। तो हमारी इडली बनकर तैयार हो गई है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही हैं। आप चाहें तो इसे चटनी के साथ खाएं या फिर इसे बाद में तड़का लगाकर खाएं। तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको तोड़ कर दिखाई है कितना अच्छा स्पंज आया है। और आप बनाएं और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। Bye bye.